Hi friends, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric eleven forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे A F G versus Z I M Dream eleven stats plus info, यानी Afghanistan versus Zimbabwe test match number two खेला जाता जो आपको दिखने वाला है अबू धाबी स्टेडियम से। पहले मैच में हमने काफ़ी अच्छा विन कर लिया thanks to Amir Hamza. इस मैच में भी कुछ बड़े चेंजेस है, रशीद खान की वापसी होने वाली है, सबसे बड़ी न्यूज़ वो है। टीम में कुछ चेंजेस तो करने पड़ेंगे। पिच के बारे में भी बात करेंगे और देखते हैं कि कैसे हम इस मैच में अपनी टीम कर सकते हैं, क्या हमारे डिफरेंशियल पिक्स रहने वाली है। मेरी suggestion grand league, grand league ज़रूर खेल सकते हो। स्मॉल लीग में एक आधा रिस्क लेना पड़ेगा, वो रिस्क क्या रहेगा वो चीज़ें हर चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ। चलिए अब आपको बता देता हूँ, टेलीग्राम में अगर अभी तक आप जुड़े नहीं हो तो क्या करना है आपको। टेलीग्राम में अगर जुड़े नहीं हो दोस्तों, देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक कर लेनी है, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहीं से आना, सर्च करके मत आना। और यदि आपसे कोई कुछ मांगे हमारे नाम पर कभी भी मत दे, क्योंकि कुछ ऐसे लोग हैं जो ये हरकतें कर रहे हैं, आपने बच के सावधान रहना है। वेन्यू जो रहेगा दोस्तों Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi का रहेगा और कुछ इंसाइट्स वगैरह मैं यहाँ के शेयर करने वाला हूँ। इंस्टाग्राम पे हर चीज़ मैं फोटोज़ वगैरह स्टेडियम्स वगैरह की भी हर चीज़ बताता रहूँगा, आप एक बार गौर करके देखते रहिएगा। अच्छा, पिच ने फर्स्ट मैच में फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट किया था, काफ़ी हद तक सरप्राइज हुए थे सभी लोग। मैंने आपको मैच से पहले ही बता दिया था कि क्या होने वाला है। एक साइड पर यहाँ पर स्पिन देखने को मिल रही है, एक साइड पर फास्ट, बहुत कंट्रास्टिंग आपको दो एंड्स दिख रहे हैं। जब एक टेस्ट मैच होता है या इवन कोई भी मैच होता है अंतर्राष्ट्रीय, वहाँ पर दो एंड्स होते हैं, दो एंड से बॉलिंग करी जाती है और दोनों एंड पे जनरली सेम ही सरफेस होता है, तो ज़्यादा चेंजेस हो ही नहीं सकता। कई बार क्या होता है, एक सरफेस ज़्यादा यूज्ड हो जाता है या फुट मार्क्स की वजह से स्पिन ज़्यादा ले जाता है। बट यहाँ पे क्या था, एक जगह पे लाइवली ग्रास थी और एक जगह पे एकदम आप कह सकते हो डिफरेंट ही सरफेस था, डस्ट बॉल जैसा। वही कुछ यहाँ पे सीन विलियम्स ने भी पिच के लिए बोला। डिस्क्रिप्शन उनकी क्या थी पिच को लेके कि एक जगह कारपेट जैसा लग रहा था और एक जगह डस्ट बॉल जैसा। तो हर जगह आपको मदद देखने को मिली, फास्ट बॉलर्स को भी, स्पिनर्स को भी। जिम्बाब्वे के फास्ट बॉलर्स काम करके गए, अफगानिस्तान के जो हमेशा से स्पिन बॉलर ज़्यादा करते हैं, वही आपने देखने को मिला। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, मैं आपको सजेशन दूंगा बॉलर ज़्यादा लेके चलो, बैट्समैन तीन ही लेके चलो, ये मेरा सजेशन रहेगा जितने भी आप टीम्स बना रहे हो उसमें। स्पिन के लिए आप देखोगे दो सौ पैंतीस विकेटें हैं इस ग्राउंड पे अभी तक टेस्ट मैचेस में, दो सौ सात फास्ट बॉलर्स के लिए। एवरेज स्कोर वैसे तो तीन सौ दो रहा है यहाँ पे टेस्ट मैचेस का, लेकिन जो इन्हीं टीम्स का फर्स्ट मैच यहीं पे खेला गया था उसके मुताबिक आप देखोगे तो स्कोर ज़्यादा बने नहीं। हाईएस्ट स्कोर मैच में ढाई सौ गया था, उसके अलावा स्कोर बने ही नहीं। विकेट्स देखोगे थर्टी में से अठारह फास्ट बॉलर्स को मिली थी प्रीडोमिनेंटली, ये अठारह में सारी विकेट्स ऑलमोस्ट जिम्बाब्वे की थी और बारह में आठ विकेटें स्पिन बॉलर्स की जो आई हैं वो अफगानिस्तान से थी। तो समझ रहे हो, अफगानिस्तान के स्पिन बॉलर्स को फेवर करना है, जिम्बाब्वे के फास्ट बॉलर्स को कर सकते हो। टीम में कुछ बदलाव होता है तो उससे भी इंडिकेशन मिलेगा पिच को कैसा है। अगर जिम्बाब्वे एक स्पिनर एक्स्ट्रा खिलाती है, क्योंकि टीम के पास स्पिनर तो ऑप्शन है, ब्रेंडन मुवाटा भी बैठे हैं, बट मेरे को लगता नहीं है चेंज करने की जरूरत है। वेलिंगटन मस्कागाट्सा भी है, बट चेंजेस शायद ना ही हों। उससे पिछले मैचेस में यहाँ पे स्पिन को फेवर मिला था, ये उससे पिछला मैच है, लेकिन ये काफ़ी एक डेढ़ साल पहले हुआ था। आप अफगानिस्तान जिम्बाब्वे के रिसेंट मैच पे ही गौर करें।
अफगानिस्तान के बेस्ट बॉलर रहे हैं रशीद खान, इसमें कोई डाउट ही नहीं है टेस्ट मैचेस में। बैट्समैन रहे हैं रहमत शाह, लेकिन फर्स्ट मैच में फ्लॉप रहे थे। फर्स्ट मैच में सबसे अच्छे इनके जो बैट्समैन निकल के आए इब्राहिम जदरान निकल के आए। रशीद खान का मैंने आपको बताया था वीडियो में पहले मैच की कि रशीद खान ये मैच में नहीं खेलेंगे। क्यों नहीं खेलेंगे? क्योंकि इनको थोड़ी सी इंजरी हो गई थी और चार मार्च तक का रेस्ट सजेस्ट किया गया था। चार मार्च तो हो गई अब तो ये फिट होने चाहिए और मुझे लगता है अब्दुल वासी की जगह टीम में डायरेक्टली इनकी वापसी होनी चाहिए। इब्राहिम जदरान इनके बेस्ट बैट्समैन रहे थे, इकतीस प्लस सेवेंटी सिक्स रन, एक विकेट भी लेके गए थे। जावेद अहमदी पहले मैच में खेले नहीं, लेकिन जो खेले थे उन्होंने दोनों मैचेस में अब्दुल मलिक ने जीरो और जीरो स्कोर किया, जिसलिए मुझे लगता है इनकी वापसी टीम में हो सकती है जावेद अहमदी की। रहमत शाह इनके बेस्ट बल्लेबाज है, लेकिन पहले मैच में फ्लॉप रहे, फास्ट बॉलिंग के आगे उन्हें दिक्कत आ रही थी, छः और जीरो। मुनीर अहमद जो कि एक्चुअली प्रैक्टिस मैच में हंड्रेड करके आए थे, उन्होंने बारह और एक किए। हसमतुल्लाह शहीदी ने पाँच और चार। Talented left hand batsman O D I में तो बेहतरीन खेलते हैं, यहाँ पे पाँच और चार ही किया। अफजर जजाई सैंतालीस और जीरो। अजगर अफगान मेरे को लगता है काफ़ी नीचे आ रहे हैं यार। अजगर अफगान एक अच्छे खासे सॉलिड टेक्निक वाले बैट्समैन है, इनको खुद को ऊपर भेजना चाहिए, बट नीचे आ रहे हैं काफ़ी, थर्टीन और फोर्टीन किए। अब्दुल वासी तीन और नौ, जो मुझे लगता है बाहर जाएंगे क्योंकि लेग स्पिनर की जगह लेग स्पिनर रशीद खान को वापसी मिलेगी। अमीर हमजा मैच के स्टार थे मेरे हिसाब से अफगानिस्तान के, ना कि सिर्फ विकेट से छः विकेट, आप देखोगे तो सोलह नबाद इक्कीस नबाद, दोनों इनिंग्स में बल्लेबाजी भी ठीक करी नबाद। यहाँ पे भी आप देखोगे almost second third highest scorer थे और सेकंड इनिंग्स में भी देखोगे थर्ड हाईएस्ट स्कोरर के करीब ही ऐसे ही रह रहे थे, तो ठीक खेले थे। बेंच पे आप देखोगे नासिर जमाल, सैयद शिरसत, वफादार मोहम्मद, रशीद खान, जो कि अब मेरे को वैसे बेंच में रखने नहीं चाहिए तो इनको हटा देता हूँ मैं। ज़ियाउर रहमान भी हैं, ये भी डिफरेंट पिक बन सकते हैं अगर खेलते हैं तो। बाहिर शाह हैं, अब्दुल मलिक है, फजल हक फरूकी अगर खेलते हैं ये भी ठीक ऑप्शन है, बट मैं स्पिनर्स पे ही ज़्यादा फोकस करूंगा अफगानिस्तान की टीम से। आपको सबका फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड दिखाया भैया, because test matches तो ये ज़्यादा खेलते नहीं है। हमने देखा था मुनीर अहमद का रिकॉर्ड बहुत शानदार है, इसीलिए फर्स्ट मैच में आपको मैंने कहा था प्रेफर भी कर सकते हो और प्रैक्टिस मैच में भी सेंचुरी लगाई थी। अफजल जजाई, यहाँ पे आप देखोगे ना सबके जो रिकॉर्ड है बल्लेबाजी में अच्छे खासे हैं। जजाई का भी रिकॉर्ड देख लो यार, इनका थोड़ा नाम ऐसा है, स्लिप ऑफ टंग हो रहा है। जजाई का भी ना आप देखोगे रिकॉर्ड बत्तीस की एवरेज है, रहमत शाह की भी फोर्टी थ्री की एवरेज, बाहिर शाह की सेवेंटी थ्री की लगभग एवरेज है। आठ सेंचुरी, आठ हाफ सेंचुरीज के साथ साथ आठ हाफ सेंचुरी है, लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है इन सबको टेस्ट मैचेस बाहर खेलने का। घर पे खेले हैं जहाँ बहुत अच्छे बल्लेबाजी सरफेस एकदम ऐसा हो जाता था कि रन ही रन बनते थे फोर्थ डे पे भी, इसी वजह से यहाँ पे आपको बाहिर शाह जैसे प्लेयर्स का एवरेज बहुत ज़्यादा दिख रहा है और स्पिन बॉलर्स को वहाँ हेल्प मिलती थी। अगर आप देखोगे यहाँ पे सबका स्टैट्स कंसिडर करके जो बेस्ट प्लेयर्स निकल के आएंगे, अमीर हमजा निकल के आएंगे, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे पहले भी बताया था एक मैच में उन्होंने छः विकेट लिया है अपने करियर में, अब दो में बारह हो गए हैं, लास्ट मैच में भी छः विकेट लेके गए हैं अमीर हमजा। हमारे डिफरेंशियल पे यही मेरे को जो काफ़ी हद तक मैच लेके गई थी मेरे लिए। रशीद खान के अलावा यहाँ पे अमीर हमजा को आपको टीम में पिक करना है, इसके अलावा इब्राहिम जदरान को पिक करना है, उसके अलावा एक दो और प्लेयर पिक कर सकते हो जिसमें रहमत शाह और हसमतुल्लाह शहीदी, असगर अफगान, ये छह मेरे अफगानिस्तान से टॉप प्लेयर्स रहेंगे। अब चलते हैं एक बार जिम्बाब्वे की टीम पे। प्रिंस इनके लिए ओपनिंग करते हैं और मेरे फेवरेट नाम लेने वाले प्लेयर केविन कजूजू, कितना प्यारा नेम है इनका कजूजू, आप भी मेरे साथ बोले एक बार कजूजू।
उसके बाद मुस्कांडा है, तो भैया यहाँ पे जो टॉप ऑर्डर है इनका एक्सपीरियंस वाला है, क्योंकि इन्होंने फर्स्ट क्लास मैचेस बहुत खेले हैं। अगर आप देखोगे प्रिंस मसूवरे रिकॉर्ड भी ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि कई बार जल्दी विकेट दे बैठते हैं। यहाँ पे सेकेंड इनिंग्स में भी इनकी बल्लेबाजी आई थी, तो मैं बता देता हूँ पाँच नबाद इन्होंने किए थे और ग्यारह नबाद कजूजू ने किए थे। तो भैया आपको बता दूं कि यहीं पे चेस कर लिया था, सेकेंड इनिंग्स में ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी और किसी बैट्समैन की। Sean Williams obviously very important player, Sean Williams वैसे इनका नाम है बोलने में, हंड्रेड रन प्लस दो विकेट पूरे मैच में, तो काम के प्लेयर है। विजले मधेवेरे एक्चुअली बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, बेस्ट प्लेयर रहे थे अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में जिम्बाब्वे से। टेक्निक वाइज काफ़ी सॉलिड है, पहले मैच में आपने देखा जीरो पे आउट हुए, बट मैं आपको कहूँगा यही प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग बन सकता है, क्योंकि लोग इनको लेंगे नहीं, ठीक है, आप लोगे आपके लिए ग्रैंड लीग बन सकता है ये प्लेयर। ये नहीं कह रहा इनको डायरेक्टली कैप्टन कर दो, कैप्टन मत करो, टीम में लो लेकिन, ठीक है, ध्यान रखना। अब यहाँ पे सिकंदर रजा है, right hand batsman, right arm off spin, forty three run plus एक विकेट, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। रायन बर्ल है, आठ रन प्लस एक विकेट, ये सब बॉलिंग कर लेते हैं, सब स्पिन बॉलर्स हैं। आपको यहाँ पे रकीज़े छकाबवा दिखेंगे, एक्चुअली अच्छे बैट्समैन हैं बट काफ़ी नीचे आ रहे हैं, फोर्टी फोर रन है इनके। डोनाल्ड टेरीपानो है, चार रन प्लस चार wicket, Blessing Muzarabani twelve not out plus six wicket और Victor Nyauchi zero run plus six wickets. तो बॉलर्स काफ़ी शानदार रहे थे इनके, तीनों फास्ट बॉलर्स ने अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था। इनके भी आप सबके फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड्स देख सकते हो, जिससे आपके लिए बेस्ट जो प्लेयर्स निकल के आएंगे। ब्लेजिंग मुजरबानी, वेलिंगटन मुस्कागाडजा अच्छे हैं बट खेल कम रहे हैं अभी। डोनाल्ड टेरीपानो, विक्टर नायूची, तीनों की विकेट्स देखोगे अच्छी खासी हैं। उसके बाद आप बल्लेबाजी में देखोगे सीन विलियम्स, सिकंदर रजा और वेजले मधेवीरे का आप देखोगे कि रिकॉर्ड इतना नॉर्मल ही है बट प्लेयर शानदार हैं, प्लीज़ ध्यान रखना। जिम्बाब्वे से हमने तीन प्लेयर्स का नाम रखा था बेस्ट प्लेयर कैटेगरी में, ये मैंने कुछ नहीं किया, ये पहले ही मैच में मैंने लिखा था और आप देख सकते हो ये तीनों प्लेयर्स आपको ड्रीम टीम में मिले थे। ऑब्वियसली विलियम्स और रजा तक तो इंपॉर्टेंट ही हैं, लेकिन रगीज चकाबवा भी ड्रीम टीम में रहे थे। दोस्तों टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपने जुड़ना ज़रूर है। यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया आप वेट कर रहे हो तो गलत हो गया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो क्योंकि एकदम सही जगह पे आए हो। पहली बार आए हो तो तो भैया आपके भाग खुल गए, जल्दी से सब्सक्राइब करके चैनल पे बने रहना, ठीक है। अच्छा, विकेट कीपिंग पे आते हैं। विकेट कीपिंग करते आपको दिखेंगे अफजर ज़ज़ाई और रकीज चकाबवा। मुनीर अहमद एज बैट्समैन खेले थे। इन सब में शायद अगर मेरे को बल्लेबाजी में चूज़ करना है तो मैं नंबर वन पे रखूंगा मुनीर अहमद को। प्रॉब्लम क्या आ रही है, अब विकेट कीपिंग से ही पॉइंट्स दे सकते हैं चकाबवा और ज़ज़ाई। एक कैच के आठ पॉइंट है मेरे दोस्त, एक स्टंपिंग के बारह पॉइंट हैं, तो रनआउट में भी कई बार विकेट कीपर इन्वॉल्व होते हैं, तो ये फ़ायदा रहता है विकेट कीपर का, जिस रीज़न से आप विकेट कीपर को सिलेक्ट कर सकते हो। सबका क्रेडिट सेम है, मैं यहाँ पे सेफ जा रहा हूँ रकीज़ छकाबवा को लेके। अगर तो आपको लगता है कि नहीं यार रकीज़ छकाबवा की एक ही बारी बल्लेबाजी आ रही है, अफजर ज़ज़ाई की दो बार आ रही है, तो ज़ज़ाई को भी पिक कर सकते हो। यहाँ पे Munir Ahmed again grand league choice तो रहेगा ही क्योंकि इनका बेस्ट रिकॉर्ड है, आपने देखा एवरेज वाइज भी, और प्रैक्टिस मैच में हंड्रेड किया था, टेस्ट मैच में पहले फेल हो गए थे।
रिचमंड मुतुम्बानी के खेलने के लगभग ना के बराबर चांसेस है। बल्लेबाजी में यहाँ पे जदरान को तो लेना पड़ेगा। पहले मैच में यहाँ पे सबसे बेस्ट बैट्समैन अफगानिस्तान के लिए रहे, बॉलिंग भी कर लेते हैं कभी कभी, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट बैट्समैन असगर अफगान को ले सकते हो, बट मेरे पास क्रेडिट नहीं रहेगा इनके लिए। मेरी आगे जो टीम है उसमें मुझे हाई क्रेडिट वाले प्लेयर लेने हैं, ये मैं जानता हूँ, इसलिए मैं पिक नहीं कर पाऊँ। तो यहाँ पे रहमत शाह है, इनको मैंने लिया है। इनको क्यों लिया भैया, इनका चाहे क्रेडिट ज़्यादा है, मुझे इनको लेना है टीम में। टाइम आने पे स्पिन भी कर सकते हैं, बट जनरली इनकी बल्लेबाजी के लिए इन्हें पिक किया। अभी तक के लिए सबसे सॉलिड प्लेयर हैं अफगानिस्तान के लिए। पहले मैच में फेल रहे थे पूरे, लेकिन जो इनके टेस्ट मैचेस रहे हैं अफगानिस्तान के, he is the only जो प्लेयर जो एक्चुअली सबसे अच्छा खेले हैं, तो इन पर ही फोकस मैं करने वाला हूँ। अब यहाँ पे आप पास लास्ट जो ऑप्शन आएगी वो हम क्रेडिट के हिसाब से चूज़ करेंगे। असमतुल्लाह शहीदी, वेस्ले मदावीरे नाइन नाइन क्रेडिट में है, सेम चीज़ असगर अफगान का जो मेरे पास बचने नहीं वाले। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि बल्लेबाजी में प्रिंस मसूवरे भी ऑप्शन है, केविन कजूजू भी ऑप्शन है, तस्काई मुस्कुंडा भी, सब एट क्रेडिट में हैं। यहाँ पे हम लास्ट में आएंगे। अब हम ऑलराउंडर पे चलते हैं, जहाँ हमारे पास सम पिक्स है जो हमें लेनी ही है। सीन विलियम, सिकंदर रजा, दोनों बेहतरीन खिलाड़ी, जितना मर्जी क्रेडिट हो, ग्यारह ग्यारह भी होता तो भी दोनों को लेना ही पड़ता, नहीं छोड़ सकते। बल्लेबाजी करते हैं, गेंदबाजी करते हैं, टाइम आने पे आपको दोनों साइड से आ, मतलब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आप इनको दे सकते हो, इतने सॉलिड पिक्स है। मैंने इनको ही दी थी इनफैक्ट फर्स्ट मैच में, बेस्ट ही प्लेयर है जिम्बाब्वे से। अब यार रियान बर्ल हैं, ये भी ऑलराउंडर का काम करते हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हो। जावेद अहमदी टीम में आएंगे तो आप ट्राई कर सकते हो, मैं ज़्यादा रेकमेंड नहीं करूंगा, कुछ लीग्स में कर सकते हो। शहीदुल्ला कमाल अगर आते हैं, इनको करना है, चाहे इनका क्रेडिट कम है इनको कर लेना, because ये रेगुलर बॉलर भी हैं और रन भी कर लेते हैं, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में अमीर हमजा, लास्ट मैच की हमारी डिफरेंशियल पिक, इस मैच की सबसे हाई सिलेक्टेड पिक है, लोगों के वाइस कैप्टन भी हैं, बेस्ट प्लेयर हैं, विकेट्स निकालते हैं। आपको बता दूं कि ये शुरू से खेलते आए हैं अफगानिस्तान के लिए, लेफ्ट आर्म स्पिन के साथ साथ आपको बल्लेबाजी भी करते दिख जाएंगे। फिर मैंने लिया ब्लेजिंग मुजरबानी, जो इन्होंने नॉर्थहैम्पटनशायर में प्रैक्टिस करी है। मैं हमेशा से हर वीडियो में जब भी ब्लेजिंग मुजरबानी आते हैं जिक्र करता हूँ, because इन्होंने वहाँ से बहुत कुछ सीखा है। बल्लेबाजी में भी आप देखोगे थोड़ा बहुत कंट्रोल आ गया है, पहले से ज़्यादा कंट्रोल प्लेयर हैं और बहुत अच्छे से बल्लेबाजी भी कर रहे हैं आजकल। अगर आप देखोगे एक प्रैक्टिस मैच में आ, मतलब कौन से क्लब के लिए खेले थे, I think मशोना लैंड के लिए खेले थे, ये भी सत्रह गेंदों में पैंतीस रन करके मैच भी जिताया था। तो Blessing Muzarabani is actually a blessing for Zimbabwe team, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। गेंदबाजी तो इनकी टॉप क्लास है ही। विक्टर नायूची को मैंने लिया, एक्चुअली मैं इनको लेना चाह नहीं रहा था। पीयूष भाई आप विक्टर नायूची का फर्स्ट मैच का परफॉर्मेंस देख के भी छोड़ रहे थे, यार मेरे को लेने थे बाकी के प्लेयर, लेकिन क्या है कि मेरे पास क्रेडिट ही एट बचने वाला है। मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि टिरिपानो मुझे लेने हैं, रशीद खान मुझे लेने हैं। अब मेरे पास देखो एट और एट एंड हाफ क्रेडिट है, मैं यहाँ पे इनको लेता हूँ तभी मेरी टीम बनती है। एट एंड हाफ क्रेडिट में मैं ले ज़रूर सकता हूँ किसी और को, बट मेरे को और कोई शानदार प्लेयर लगा नहीं। बल्लेबाजी में वही मैं आपको कह रहा था भैया, मेरे पास असगर अफगान के लिए क्रेडिट नहीं बचेगा, मेरे पास ना हसमतुल्लाह शहीदी के लिए ना वेजले मधेवीरे के। अब या तो मैं क्या कर सकता हूँ, अफगान को और मधेवीरे को पिक कर लूँ, जिनको मैं मधेवीरे को पिक करना चाहता हूँ बहुत ज़्यादा, चाहे सिर्फ फोर्टीन परसेंट सिलेक्शन है, बट क्या है रहमत शाह को नहीं छोड़ना। रहमत शाह को लेके यहाँ पे अब आपको जो प्लेयर पिक करना है, मुस्कांडा पिक करना है, कसूजू पिक करने हैं या मसूवरे पिक करने हैं, पिक कर सकते हो। हाँ, कहीं क्रेडिट है तो प्लीज़ वेजले मधेवीरे को पिक करना है, जहाँ भी क्रेडिट मिल जाए आपको, ठीक है। कहीं जगह पे आप खेलते होंगे तो क्रेडिट होगा, वहाँ पे आप पिक करना। ये मेरी बनती है टीम। पीयूष भाई क्या हम यहाँ पे विक्टर नायूची की जगह ज़हीर खान ले सकते हैं? अगर यहाँ पे ज़हीर खान आपको पिक करने हैं, थोड़ा रिस्क रहेगा अगर स्पेशली दो यहाँ पे स्पिनर्स खेलें अफगानिस्तान से, क्योंकि मेन काम शायद वही कर जाएँ। फिर भी आपके लिए ग्रैंड लीग ट्राइबल रहेंगे और कोई मैं ज़्यादा सजेस्ट आपको करूँगा नहीं। जितने मैंने प्लेयर्स फोकस किए हैं यहाँ से हमारी जो टीम है अभी, इसके अलावा मैं आपको बता दूँ अगर कोई लेना है आप ले सकते हो अफगान को, यहाँ से आप ले सकते हो हसमतुल्लाह शहीदी, मधेवीरे, और बॉलिंग में ज़हीर खान को। ज़्यादा फोकस और चेंज करने की ज़रूरत है नहीं। हाँ, विकेट कीपर भी चेंज कर सकते हो। तो ये कुछ पंद्रह से सोलह खिलाड़ी बताए हैं, इनके बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, यहीं से पिक करना जितनी मर्जी ग्रैंड लीग टीम्स बना रहे हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। मैंने अपनी कैप्टनसियाँ विलियम्स को दी है। अब वाइस कैप्टनसी की गेम पे रिस्क है दोस्त, आपको लोग दिखेंगे वाइस कैप्टन रज़ा के साथ, वाइस कैप्टन ज़दरान के साथ, वाइस कैप्टन रशीद के साथ, वाइस कैप्टन आमिर हमज़ा के साथ। मैक्सिमम लोग आमिर हमज़ा साथ आएंगे क्योंकि दो मैच दोनों इनिंग्स में not out थे, प्लस छः विकेट ली थी। लेकिन रशीद के आने से गेम में फ़र्क आ रहा है मेरे दोस्त। रशीद को आप टीम में लेना चाहोगे ऑब्वियसली, और वाइस कैप्टन भी दे सकते हो, बल्लेबाजी भी देंगे, गेंदबाजी भी देंगे। रशीद आपको पता है प्रूवन प्लेयर है जो बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। तो यही रीज़न है कि मैं थोड़ा कंफ्यूज चल रहा हूँ। सिलेक्शन से जाओगे तो आमिर हमज़ा है, लॉजिक से जाओगे तो रशीद है, बट हमज़ा का जो परफॉर्मेंस था ना बहुत शानदार था। तो मैं कंफ्यूज चल रहा हूँ। कैप्टनसी तो इनको ही दे रहा हूँ। ग्रैंड लीग में इन दोनों को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देनी है एक ही टीम में, अफगान के फेवर में बना के, क्योंकि सब लोग जिम्बाब्वे के फेवर में आएंगे, उसमें रशीद हमज़ा को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना। मैं यहाँ पे अभी के लिए कंफ्यूज हूँ। मेरी फाइनल आपको सुबह टीम मिल जाएगी टेलीग्राम में, बट मैं आपको रेकमेंड करूँगा ये मैच में ग्रैंड लीग, प्लीज़ गौर करना, यह जो गेम है रिस्की। जो मेरा फाइनल वाइस कैप्टन मैंने डिसाइड किया अभी के लिए, मैं यहाँ पे रशीद खान के साथ किया हूँ क्वालिटी के साथ, बट हमज़ा को भी आप कर सकते हो, ज़्यादा सेफ रहेगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई और आप लाइक सब्सक्राइब करके शेयर ज़रूर करेंगे।